तो हेलो गाइस, कैसे आप लोग? तो आज हम लोग Civil Engineering के स्टूडेंट जो भी हैं सिक्स सेमेस्टर के बिलोंग करते हैं, उनके लिए खास पेपर है। तो 2020 का ये पेपर आया आया हुआ है। तो जो भी स्टूडेंट एग्ज़ाम देने वाले हैं उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पेपर हो जाता है, क्योंकि लास्ट टाइम में स्टूडेंट क्वेश्चन पेपर को अगर ना देख के जाए तो समझ नहीं आता कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। तो इसीलिए मैं आप लोगों के सामने ये पेपर लाया हूँ, जिसमें आपका सब्जेक्ट रहेगा design of steel, subject code S C I V six zero four है आपका, फुल मार्क्स एट्टी है और टाइम थ्री आवर है, पासिंग मार्क ट्वेंटी सिक्स है। तो सब्जेक्ट आप लोग देख लीजिए एक बार फिर, design of steel civil engineering six semester, ठीक। और इंस्ट्रक्शन आप लोगों को पता होगा, आप लोग एग्ज़ाम देते हुए आए हैं। तो पाँच क्वेश्चन बनाना है आपको, उसमें से क्वेश्चन वन कंपलसरी है, ठीक है। अब हम क्वेश्चन नंबर वन पढ़ते हैं, वो एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन है और सारे क्वेश्चन इक्वल मार्क्स कैरी करते हैं। यहाँ एमसीक्यू पर एक एमसीक्यू आपको दो मार्क्स दे देगा। तो पहला एमसीक्यू आपको दिख रहा है, यह है आपका पहला एमसीक्यू। तो आप लोग इसको देखिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, नोट कीजिए या स्लो में देखिए। नेक्स्ट आपका सेकंड वाला देखिए, net sectional area of a tension member is equal to its cross section area. तो ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका दिया हुआ है, आप लोग इसको इजीली कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका थर्ड नंबर में देखिए, Indian standard code which deals with steel structure is. यहाँ पर हम लोग सिर्फ क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे, और अगर आपको इसका आंसर चाहिए फुल क्वेश्चन पेपर का तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएँ और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि पता चले कि आपको ये हेल्प कर रही है आपको। और जब भी आप लोग आंसर लिखे तो साइड में मार्जिन ज़रूर दे, मार्जिन दोनों साइड में देना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि एग्जामिनर को वहाँ पर मार्क्स बैठाना रहता है, पहला बात। और मार्जिन देने से आपका क्या फ़ायदा होगा, ये कि आपका पेज इजीली फिल हो जाएगा। अगर आपका हैंडराइटिंग छोटा है तो आप थोड़ा सा बड़ा करना, करने का कोशिश कीजिए, क्योंकि हैंडराइटिंग भी देखा जाता है यहाँ पर। ये बात नहीं है कि हैंडराइटिंग नहीं देखा जाता है। तो हैंडराइटिंग सही रखिए और कोशिश कीजिए थोड़ा मीडियम साइज़ में लिखिए, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा। साइज़ आपका फंड का मीडियम होना चाहिए और मार्जिन दोनों साइड देना ही चाहिए आपको।
तो ये पहला पेज का हम पूरा क्वेश्चन दिखा दिए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज पे आपको दिख रहा है क्वेश्चन नंबर वन का सेवन से स्टार्ट है, और अगर आपको नहीं दिख रहा, थोड़ा सा ये ब्लर है, लेकिन आपको दिख जाना चाहिए। थोड़ा मैं बड़ा भी कर दे रहा हूँ ताकि आपको देखने में कोई प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट आपका है the maximum spacing of a vertical stiffener in a place grinder is limited to. तो ये आपका आठ एमसीक्यू है जो कि टोटल यहाँ पर पूरा हो जाता है। अब अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं, जिसका पार्ट ए और पार्ट बी है। और ध्यान रहे, जो पार्ट आपको आता है वही पार्ट को आप अटेम्प्ट कीजिए। तो पहला पार्ट आपको दिख रहा है टू का, advantage and disadvantage of steel as a structural material. ठीक है, तो पार्ट ए और बी दिया गया है, मतलब दोनों चार चार मार्क्स के क्वेश्चन नहीं, सॉरी चार चार मार्क्स के नहीं, दो क्वेश्चन है पार्ट में, तो दोनों आठ आठ मार्क्स के क्वेश्चन है, क्योंकि हर एक क्वेश्चन सोलह मार्क्स का है, ये आपको ध्यान रखना है। जैसे एम सी क्यू आठ है तो हर एक क्वेश्चन में दो मार्क्स का है, और इसमें दो दिया गया है तो दो दिया गया इसका मतलब आठ आठ मार्क्स का है। ठीक है, अगर चार दिया रहता तो कितना मार्क्स का रहता, चार मार्क्स का रहता। अब यहाँ पर थ्री का क्वेश्चन आप लोग देखिए, different type of failure of riveted joint, explain each of them briefly. ठीक है, आप लोग क्वेश्चन देखिए, न्यूमेरिकल्स भी दिया गया है। आप लोग को अगर आ रहा है ये न्यूमेरिकल्स तभी आप अटेम्प्ट कीजिए, ये नहीं कि किसी पार्ट का एक अटेम्प्ट किया, किसी का दूसरा का एक अटेम्प्ट किया, ऐसा नहीं करना है। इससे एग्जामिनर थोड़ा इरिटेट हो जाएगा। और अगर आप लोग ऐसा गलती करते हैं तो मार्क्स कटने के चांस बढ़ जाएंगे। आपको जो आ रहा है वही क्वेश्चन को आप पहले से देख लीजिए, और आप लिखने से पहले आप टिक कर लीजिए या फिर माइंड में रखिए कि ये क्वेश्चन हमको लिखना है। फोर में देखिए आपका फिर से न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन है। ठीक है, तो पहला जो ए पार्ट है उसमें इसमें मास डिस्ट्रीब्यूशन आपको बता दिया गया। ए पार्ट आपका टेन है क्योंकि न्यूमेरिकल्स कुछ ज़्यादा ही बड़ा होगा। और डिज़ाइन the welded connection मतलब बड़ा क्वेश्चन है इसलिए दस मार्क्स का ये क्वेश्चन है, क्योंकि ए में भी ये बहुत सारा पार्ट में डिवाइड है।
ठीक है। और सेकंड पार्ट इसका आ जाता है सिक्स मार्क्स का। अब हम लोग फाइव क्वेश्चन में देखते हैं, इसका पार्ट है टेंशन स्प्लाइस क्या है, what is splicing is required. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सब। और अगर आप मार्क्स सही लाना चाहते हैं, क्योंकि फर्स्ट डिवीज़न लाइएगा सिक्सटी परसेंट के आसपास तो यहाँ बात बनने वाला नहीं है। अगर आपको सही मार्क्स लाना है तो सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर लाना होगा, तभी आपका डिस्टिंक्शन हो जाएगा। और डिस्टिंक्शन रहेगा तो आपको देखने में भी अच्छा रहेगा। तो कोशिश आपका वही होना चाहिए कि सेवेंटी फाइव प्लस ज़रूर लाए। अब आप देखिए फाइव का बी जो कि आपका स्क्रीन पे दिख रहा है, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है तो आप लोग इसको ध्यान से पढ़िए। और ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है और ऊपर वाला छः मार्क्स का है। मीन्स टोटल दोनों मिला के सोलह होना ही चाहिए, तो वो है। अब आपको दिख गया होगा। अब हम लोग चलते हैं सिक्स का ए पार्ट में। ए में आपका क्या दिया हुआ है, write the component of plate grinder their function with usual I S recommendation. तो ये आठ मार्क्स का क्वेश्चन है। अब बी में है आपका डिसकंटिन्यूस, फिर मीन्स शायद न्यूमेरिकल्स इसमें ज़्यादा आ रहे हैं, तो न्यूमेरिकल्स आपका करना यहाँ मस्ट हो जा रहा है, क्योंकि हर एक क्वेश्चन में न्यूमेरिकल्स हमको दिख रहा है। तो ये थोड़ा सा आपको अगर प्रैक्टिस किए तब तो कोई बात नहीं, आपके लिए हलवा हो जाएगा। अगर नहीं प्रैक्टिस किए तब आपको ऊपर से पार हो जाएगा। तो ये न्यूमेरिकल्स देखिए कितना बड़ा है, और आपको ध्यान से डेटा को पढ़ना है, और डेटा में थोड़ा सा गलती से आपका क्वेश्चन गलत हो सकता है, तो ध्यान से डेटा को देखिए। तो अब ये नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, इतना ये पेज का है। अब पेज नंबर थ्री पे आ गए हम लोग, थोड़ा सा ब्लर है मैं मान रहा हूँ, लेकिन मैं रीड कर दूंगा, आपको कोई परेशानी ना होगी। तो शॉर्ट नोट्स है सेवन का, उसमें से आपको write short notes on any four, कोई भी फोर पे लिखना है आपको चूज करके, ठीक है। तो सारा मत लिख दीजिएगा कि ज़्यादा मार्क्स मिलेगा, क्योंकि ऐसा कभी नहीं होगा, ज़्यादा मार्क्स नहीं देगा, ये एक बैड इंप्रेशन पड़ेगा, एग्जामिनर सोचेगा कि आप ध्यान से क्वेश्चन को नहीं पढ़ते। अब चलिए पहला आपका है failure and deficiency of riveted joint. तो रिवेटेड जॉइंट से रिलेटेड यहाँ पर दो तीन क्वेश्चन हो गया। पहला ये इस टाइप का क्वेश्चन आपको दिखा था पहले ही, और यहाँ भी आपको दिख गया। तो रिवेटेड जॉइंट है। सेकंड है लैसिंग एंड बैटनिंग है। थर्ड आपका है effective length of compression member, दिख नहीं रहा, थोड़ा ब्लर है, इसके लिए मैं आपको रीड कर दे रहा हूँ, आप लोग ध्यान से सुने। डी आपका design step of steel roof truss, E है आपका गुसेट बेस और एफ है आपका लग एंगल। तो ये ए से लेकर एफ तक है, इसमें से आपको चूज करना है कोई चार जो आपको बनाना है। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन पेपर ख़त्म होता है, लेकिन आप जाते जाते यहाँ पर कुछ क्वेश्चन पेपर आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, आप उस क्वेश्चन को ज़रूर देख के जाएं ताकि आपका एग्ज़ाम में बहुत हेल्प करे। तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे, और तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।